तो चार्ज डेंसिटी और पोटेंशियल, और पोटेंशियल से फिर फील्ड, इसके लिए हम लोगों ने एक्सप्रेशंस ऑलरेडी लिखे हुए हैं। अगर कोई चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है और उसके कारण आप पोटेंशियल लिखना चाहते हैं तो वो पोटेंशियल आप लिख सकते हैं रो डी टो, ये चार्ज हो गया over four pi epsilon naught और आर माइनस आर प्राइम ऐसा, और ये जो रो है वो आर प्राइम पर है और जो डी टो है उसी जगह का वॉल्यूम है। तो जो भी चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें आप इसको इंटीग्रेट कर दीजिए तो इस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के कारण पोटेंशियल आप लिख सकते हैं। पोटेंशियल में और चार्ज डेंसिटी में एक और बहुत अच्छा इक्वेशन है जिसको हम लोग कहते हैं पॉसा इक्वेशन। और वो क्या है? वो है कि आप जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है उसका डाइवर्जेंस हम लेते हैं तो वो रो बाई एप्सिलॉन नॉट होता है। गॉसेस लॉ है ये, पॉइंट बाई पॉइंट रिलेशन है ये, डिफरेंशियल फॉर्म गॉसेस लॉ का। और इलेक्ट्रिक फील्ड को और पोटेंशियल को भी आप लिख सकते हैं ई बराबर माइनस ग्रेडियंट ऑफ we. ये भी आपको याद होगा कि जो ग्रेडियंट है इस किसके लिए लिखते हैं हम, कार्टेशियन में अगर हो तो I cap del del x plus J cap del del y plus K cap del del Z, ऐसा है। इसके आगे आप ये वी लगा दीजिए और ये माइनस लगा दीजिए तो इलेक्ट्रिक फील्ड के का एक्सप्रेशन बन जाता है। कंपोनेंट्स चाहिए तो ये एक्स कंपोनेंट, ये वाई कंपोनेंट, ये जेड कंपोनेंट। अब इन दोनों इक्वेशंस को अगर आप ये मिला करके लिख लीजिए तो ये बन जाता है डाइवर्जेंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए minus of gradient of V ये, और ये बराबर रो ओवर एप्सिलॉन नॉट। और ये जो चीज़ है ग्रेडियंट यहाँ और फिर डाइवर्जेंस यहाँ, माइनस को आप बाहर लिख दीजिए, उसको हम लोग लिखते हैं डेल स्क्वायर, इसको डेल स्क्वायर बोलते हैं, इसको डेल स्क्वायर ऐसा पढ़ते हैं, डेल स्क्वायर, लैप्लासियन भी बोलते हैं इसको। तो माइनस और फिर ये डेल स्क्वायर और किसका किस पर ऑपरेट करेगा, वी पे, is equal to rho over epsilon naught. और ये जो डेल स्क्वायर है इसके एक्सप्रेशंस आप लिख सकते हैं। कार्टेशियन में तो आसान है, आप डाइवर्जेंस का भी इक्वेशन जानते हैं, एक्सप्रेशन जानते हैं, आप उसको मिला के आराम से लिख सकते हैं। ये जो डेल स्क्वायर है, डेल स्क्वायर जो कि ग्रेडियंट का डाइवर्जेंस है, उसके लिए एक्सप्रेशन बनेगा ये यहाँ पे, ये del two del x square V.
और plus del two del y square of v del two del z square of v. पता है आपको ये पार्शियल डिफरेंशिएशंस हम इसलिए कर रहे हैं कि जो पोटेंशियल है वो अलग अलग पॉइंट्स पे अलग अलग है, इसलिए ये पोटेंशियल ये फंक्शन है आर का, इसलिए इसको हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं। ये जो आर यहाँ एक्सप्रेशन आप देख रहे हैं, ये इस एक्सप्रेशन में ये आर यही आर है जहाँ हम ये पोटेंशियल निकाल रहे हैं, v at r, v at r, और जो ये आर प्राइम है वो चार्जेस जहाँ जहाँ हैं, ये रो डीटो जहाँ हमने लिया है उस जगह का पोजीशन वेक्टर ये आर प्राइम है। तो आर का फंक्शन अगर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये एक्स वाई जेड का फंक्शन है, और इसलिए डिफरेंशिएट करते समय में अगर मैंने वाई और जेड को कांस्टेंट मानते हुए एक्स से डिफरेंशिएट किया है तो उसको हम लोग ऐसा पार्शियल डिफरेंशिएशन एक्स में ऐसे लिखते हैं। इसी तरह एक्स और जेड को अगर कांस्टेंट मानते हुए वाई में डिफरेंशिएट किया है तो वहाँ से हमें ये टर्म मिलता है और वो टर्म मिलता है। अगर इसको आप स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट में लिखना चाहें, स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट में, तो वैसी हालत में इसका एक्सप्रेशन कुछ ऐसा हो जाएगा डेल स्क्वायर का, डेल स्क्वायर we यानी one by r square del by del r, r square del by del r of v, ये पहला टर्म है। क्या है ये? जो v है जो कि फंक्शन है, अब जब हम स्फेरिकल में लिख रहे हैं तो v जो है v of r, v at this position, और पोजीशन अब बताया जाएगा आर थीटा फाई से, इसलिए आर थीटा और फाई का ये फंक्शन है। तो हमने उसको यहाँ आर में पार्शियल डिफरेंशिएट किया, थीटा फाई को कांस्टेंट मानते हुए वो ये टर्म है, जो आया उसको आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया, और तब इतना सारा जो आया उसमें फिर से थीटा फाई को कांस्टेंट मानते हुए आर से डिफरेंशिएट किया, और तब वन बाई are square से मल्टीप्लाई किया, ये पहला टर्म बना। अगला टर्म इसका है one by r square sine theta यहाँ पे, और फिर del del theta of sine theta into del del theta of v, ये दूसरा टर्म बन रहा है। उसी प्रकार से v जो है आर थीटा फाई का फंक्शन है, थीटा में डिफरेंशिएट करना है, आर को और फाई को कांस्टेंट मानना है, तो आर और फाई को कांस्टेंट मानते हुए थीटा में डिफरेंशिएट कीजिए, जो फंक्शन मिले उसको साइन थीटा से मल्टीप्लाई कीजिए, अब जो फंक्शन मिले उसको फिर थीटा में डिफरेंशिएट कीजिए और तब इससे मल्टीप्लाई कीजिए, ये इसका अर्थ है। और तीसरा टर्म है one over r square sine square theta, और अब फाई की बारी है, डेल डेल फाई, और यहाँ अंदर में देखें तो सीधा डेल डेल फाई ही है वो वी।
ऐसा। तो इसको आप del two del phi square of V ऐसे लिख सकते हैं। ये इसका स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट के अंदर में है। इसी प्रकार से सिलेंड्रिकल में आएंगे तो सिलेंड्रिकल के लिए भी आप एक्सप्रेशन लिख सकते हैं। सिलेंड्रिकल के लिए अगर एक्सप्रेशन लिखेंगे सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में, तो सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट में जो v है उसको हम लोग एक्सप्रेस करेंगे s, phi और z में। तो इसलिए जब इसको लिखेंगे डेल स्क्वायर v, वो बनेगा one by s del del s और फिर यहाँ पे s del v del s ऐसा, plus del two v del phi square और वन बाई एस स्क्वायर और plus del two v del z square. थोड़ा कठिन ज़रूर है याद रखना, लेकिन थोड़ा कुछ याद रखिए, कुछ डिराइव कर लीजिए, कुछ कंसिस्टेंसी चेक कर लीजिए, तो इसको भी याद करना ज़्यादा कठिन नहीं है। अब ये जो ऑपरेशंस है, ये सारे ऑपरेशंस डेल स्क्वायर के यहाँ पे हमने लिखे हैं। मेन इक्वेशन मेरा ये है कि माइनस या माइनस को साइड लिख लीजिए, del square of phi is minus rho by epsilon naught, जिसको कि हम लोग कहते हैं पॉसा इक्वेशन। ये पॉसा इक्वेशन इसको कहते हैं, इसको। और अगर आप किसी ऐसे रीजन में काम कर रहे हैं, ऐसे रीजन में, ऐसे क्षेत्र में, ऐसे वॉल्यूम में आप पोटेंशियल खोज रहे हैं हर पॉइंट पे, जिस वॉल्यूम में खुद कोई चार्ज नहीं है, उस वॉल्यूम के बाहर चार्जेस हो सकते हैं, उन चार्जेस के कारण से पोटेंशियल हो सकते हैं उस रीजन के अंदर में, लेकिन उस रीजन में जिसमें आपका इंटरेस्ट है वहाँ कोई चार्ज नहीं है। तो चार्जेस हैं, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, चार्जेस हैं यहाँ वहाँ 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 चार्जेस हैं, कहीं कंटिन्यूअस होंगे कहीं डिस्क्रीट होंगे, लेकिन मेरा इंटरेस्ट अगर इस रीजन में है और इतनी दूर में चार्ज नहीं है, तो इतनी दूर के लिए अगर मैं लिखता हूँ इक्वेशन, तो वो इक्वेशन लिखते समय में ये रो बराबर ज़ीरो है इन पॉइंट्स के लिए, और इसलिए हम लिखेंगे उस इक्वेशन को del square V is equal to zero. Del square V को क्या होना चाहिए, minus rho by epsilon naught, और रो अगर ज़ीरो है तो डेल स्क्वायर we बराबर ज़ीरो। और ये जो अलग से इक्वेशन बना है डेल स्क्वायर we बराबर ज़ीरो, ये कहलाता है लैप्लास इक्वेशन।
जिस कोऑर्डिनेट सिस्टम में आप काम कर रहे हैं उस कोऑर्डिनेट सिस्टम के अनुसार आप यहाँ से एक्सप्रेशन उठा सकते हैं और वो बराबर ज़ीरो अगर करते हैं तो वो लैपलास इक्वेशन कहलाता है और फिज़िक्स का बहुत महत्वपूर्ण इक्वेशन है ये, इसलिए कि केवल Electrostatics में ही नहीं, ये बहुत सारे ब्रांचेज में यही इक्वेशन आ जाते हैं। एक जो सबसे, अ, जाना पहचाना ब्रांच आप कह सकते हैं कि अगर कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं जो अलग-अलग टेम्परेचर्स पर मेंटेन किए गए हैं और उसके बाद जो बीच का स्पेस है उस स्पेस के अंदर आप टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन जानना चाहते हैं कि कहाँ कितना टेम्परेचर है, और अगर स्टेडी स्टेट आ चुका है, हर जगह का जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट है टाइम में, आपने वो ऑब्जेक्ट्स के टेम्परेचर को मेंटेन किया हुआ है और उसके बाद एक स्टेडी स्टेट बना हुआ है, तो जो टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन होगा अलग-अलग पॉइंट्स पे उस रीजन में, बीच वाले रीजन में, वो भी इसी इक्वेशन से मिलेगा, del square of capital T बराबर ज़ीरो। तो ऐसे ही अनेक क्षेत्रों के अंदर में ये लैपलास का इक्वेशन इस्तेमाल होता है और इस कारण से ये फिज़िक्स का एक बहुत ही महत्वपूर्ण इक्वेशन है। तो थोड़ा इसका पहले छोटा सा अभ्यास कर लेते हैं, फिर इसके बहुत इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टीज़ हैं जिनका हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो हम एक उदाहरण लेते हैं, हम एक स्फेरिकल वॉल्यूम लेते हैं और उस स्फेरिकल वॉल्यूम में और कांस्टेंट चार्ज डेंसिटी रो ये हम रखते हैं। मान लीजिए इसके अंदर, इस वॉल्यूम के अंदर में, और ये कांस्टेंट चार्ज डेंसिटी यहाँ पूरे में भरी हुई है, बाहर में कुछ नहीं है। और इसी वॉल्यूम के अंदर में हम पोटेंशियल लिखने की कोशिश करते हैं। तो चूँकि चार्ज डेंसिटी है तो हमें पॉइसन इक्वेशन से शुरुआत करनी होगी। तो हमारा इक्वेशन बनेगा del square of V is equal to minus rho by epsilon naught, ये, और ये रो ऑफ कांस्टेंट है। हम इतनी ही दूर के वॉल्यूम की बात कर रहे हैं, इतनी ही दूर के पॉइंट्स के लिए हम ये इक्वेशन लिख रहे हैं। और चूँकि स्फेरिकल सिमेट्री है तो हम कोऑर्डिनेट्स अपने उसी प्रकार चूज़ करेंगे, ओरिजिन लेंगे, एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स बनाएँगे और फिर उसमें से स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स का इस्तेमाल करेंगे। और तब इसलिए इसका जो एक्सप्रेशन होगा वो ये वाला एक्सप्रेशन हम इस्तेमाल करेंगे, ये वाला। और चूँकि आप देखते हैं कि थीटा और फाई पर कुछ भी डिपेंड नहीं करेगा, ये यूनिफॉर्मली चार्ज्ड स्फीयर है। यहाँ हमने लिया है ओरिजिन, एक्स वाई एक्सिस बनाएँगे, अलग-अलग पॉइंट्स जो होंगे इसके उसके अलग-अलग थीटा फाई होंगे, लेकिन अलग-अलग थीटा फाई अगर लेते हैं आर कांस्टेंट रखते हुए, तो यानी हम उसके अंदर एक स्फेरिकल सरफेस के ऊपर घूम सकते हैं, थीटा फाई अलग-अलग ले रहे हैं आर कांस्टेंट रखते हुए।
तो वो सारे पॉइंट्स एक जैसे हैं, उसके चारों बगल वैसा ही, चारों बगल उसके अंदर एक ही जैसा चार्ज है। तो जो यहाँ पोटेंशियल होगा वही यहाँ होगा, वही यहाँ होगा, वही यहाँ होगा, वही यहाँ होगा, वही यहाँ होगा। कहीं पर ज़्यादा कहीं पर कम होने के लिए इसमें कोई गुंजाइश नहीं है। थीटा फाई पर कुछ भी डिपेंड नहीं कर रहा है। तो चूँकि थीटा फाई पर कुछ भी डिपेंड नहीं कर रहा है, इसलिए हमारे ये जो दो टर्म्स हैं जिसमें डेल डेल थीटा करना है मुझे और डेल डेल फाई करना है, ये ज़ीरो हो जाएंगे और हमारा इक्वेशन इतना बन जाएगा one by r square del del r और फिर ये r square del v del r बराबर minus rho by epsilon naught, ऐसा बन जाएगा। रो कांस्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और चूंकि अब एक ही वेरिएबल है, जो v है वो सिर्फ r पे डिपेंड कर रहा है, यानी डिस्टेंस पे, ओरिजिन से डिस्टेंस पे डिपेंड कर रहा है। ओरिजिन पर, ओरिजिन से इतनी दूर, ओरिजिन से उतनी दूर, ये अलग-अलग पॉइंट्स हैं। सेंटर है, वो सेंटर से दूर है, वो अलग-अलग पॉइंट्स है। थीटा फाई के वेरिएशन से आपको अलग-अलग चीज़ें नहीं मिलती हैं। और कांस्टेंट रखें और थीटा फाई को वेरी करें तो सब कुछ एक जैसा है, लेकिन आर को अगर वेरी करेंगे तो चीज़ें बदलेंगी। सेंटर के कौन कितना नज़दीक है, कौन कितना दूर है, सरफेस से कौन कितना नज़दीक है, कौन कितना दूर है, तो वो चीज़ें बदलेंगी। तो इसलिए हम इस पार्शियल डिफरेंशिएशन को टोटल डिफरेंशिएशन भी लिख सकते हैं, क्योंकि एक ही पर डिपेंड ही कर रहा है, तो बाकियों को कांस्टेंट मान करके डिफरेंशिएट करना है, उस प्रकार की चीज़ यहाँ पर नहीं है। तो इसको हम लिख सकते हैं one by r square del del r, और नहीं, डेल डेल आर की जगह हम सीधा डी डी आर लिख सकते हैं, D D r r square d v d r, ऐसा लिख सकते हैं हम, बराबर minus rho over epsilon naught. और इस आर स्क्वायर को उधर ले लें हम, तो d d r of r square d v d r ये बराबर हुआ minus rho r square over epsilon naught. और इस डी आर को इधर लिख करके इंटीग्रेट कर दीजिए, इस डी आर को यहाँ से यहाँ लिख करके और इसका इंटीग्रेशन कर दीजिए। तो इधर क्या बना, r square d v d r, और उधर बना minus rho over epsilon naught, और फिर आर स्क्वायर का integration r cube by three, so r cube यहाँ और थ्री यहाँ, और एक इंटीग्रेशन का कांस्टेंट सी वन। ऐसा ये r square d v d r का मान निकला। अब इस आर स्क्वायर से फिर भाग लगा दीजिए आप दाहिनी तरफ, तो बचा डी वी डी आर, वो डी वी डी आर बराबर हो गया minus rho r over three epsilon naught ऐसा, और plus C one by r square.
ऐसा, ये डी वी डी आर बना। और फिर आप इस डी आर को उधर ले चलिए, फिर इस डी आर को आप उधर लिखिए d V is equal to minus rho R over three epsilon naught plus C one by R square और इसके ऊपर डी आर, और फिर से इंटीग्रेट कर दीजिए तो वी निकला। क्या निकला? वी बराबर, यहाँ देखें rho by three epsilon naught minus के साथ rho by three epsilon naught, ये तो कांस्टेंट है, और आर का इंटीग्रेशन होगा आर डी आर और वो होगा आर स्क्वायर बाई टू, तो यहाँ पे हो गया ये आर स्क्वायर और बाई टू ऐसा, यानी rho R square by six epsilon naught, ये पहला टर्म बना। और दूसरे टर्म में C one by R square, इसका डी आर करके इंटीग्रेट करना है, वन बाई आर स्क्वायर का integration minus one by R, इसलिए ये बन गया minus C one by R और प्लस सी टू। अब सी वन और सी टू का मान हमें लिखना, तो सी वन को पहले देखिए, ये सी वन बाई are है और ये पूरा इक्वेशन किस रीजन के लिए लिखा जा रहा है? ये इस स्फीयर के अंदर के रीजन के लिए लिखा जा रहा है, क्योंकि हमने ये रो मेंटेन किया है और अंदर में आर इक्वल टू जीरो पॉइंट भी शामिल है, और इसलिए अगर इस सी वन का कोई वैल्यू मैं यहाँ रखूँ नॉन ज़ीरो वैल्यू, तो ये चीज़ माइनस इन्फिनिटी होने वाली है। लेकिन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन फाइनाइट है और हम उसके कारण से पोटेंशियल लिख रहे हैं, हर चार्ज के कारण से एक फाइनाइट डिस्टेंस के ऊपर एक फाइनाइट पोटेंशियल होता है, तो इस कारण से ये पूरा जो पोटेंशियल है हर जगह पे वो इन्फिनिटी नहीं हो सकता है, और इस कारण से सी वन को ज़ीरो होना चाहिए, इस सी वन को ज़ीरो होना चाहिए, क्योंकि इस रीजन, यही अगर इक्वेशन यहाँ के लिए लिखेंगे तो सी वन को ज़ीरो होना आवश्यक नहीं है, क्योंकि आर इक्वल टू ज़ीरो उस रीजन में है ही नहीं। अगर आप यहाँ रो इक्वल टू ज़ीरो लिख करके इसको सॉल्व कीजिए तो आप बाहर के लिए काम कर रहे हैं, और तब भी इंटीग्रेशन यही आने वाले हैं। रो इक्वल टू ज़ीरो होगा तो ये टर्म नहीं आएगा, लेकिन ये टर्म आएगा। उस समय आप सी वन को ज़ीरो नहीं करेंगे क्योंकि आर इक्वल टू ज़ीरो नहीं है उस रीजन के अंदर में, लेकिन अभी आप करेंगे तो क्या बनेगा, V is equal to minus rho R square by six epsilon naught ऐसा, और फिर plus C two, plus C two ऐसा।
C2 का इवैल्यूएशन कैसे होगा? सरफेस का जो पोटेंशियल है वो हमें पता होना चाहिए उसके टर्म्स में। लैपलेस इक्वेशन या पोसा इक्वेशन में जनरली हम लोग यही करेंगे, कुछ सरफेसेस पे मुझे पोटेंशियल पता होगा और उन पोटेंशियल्स को यूज़ करके जो बीच का बाकी का रीजियन है जो बाउंडेड है उन सरफेसेस के द्वारा, उसमें हम लोग पोटेंशियल लिखने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर भी इस सरफेस का जो पोटेंशियल है वो अगर v बराबर v naught हम लिख लें, यानी कैपिटल R पे, तो यानी v naught is equal to v naught is equal to capital R यहाँ लिख दीजिए minus rho capital R square by six epsilon naught और प्लस सी टू। अब यहाँ से हम लोग इसको घटा ले और सी टू को हटा दे, या सी टू का मान यहाँ से निकाल के वहाँ रख लें, एक ही बात है। तो v minus we not बराबर, तो आप जानते हैं जब घटाते हैं तो साइन चेंज करके और फिर जोड़ लेते हैं, तो इसलिए इसका साइन यहाँ प्लस करके लिखेंगे rho R square by six epsilon naught और फिर minus rho R square by six epsilon naught, और ये कट गया ये घट करके, तो v बराबर v naught plus rho by six epsilon naught और फिर R square capital R square minus small square. तो इस तरीके से हम लोग एक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन मुझे दिया गया था और हमने उसके पोटेंशियल का एक्सप्रेशन लिख लिया, उसका बिना वो रो डी टॉ इंटीग्रेशन वगैरह किए हुए। तो ये एक बहुत सिंपल है, इसमें रो डी टॉ करके इंटीग्रेशन करना, पोटेंशियल का एक्सप्रेशन लिख करके एकदम आसान है, बहुत ही आसान है। आप जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है यूनिफॉर्मली चार्ज स्फीयर के अंदर में, और इसको इंटीग्रेट करके आप आराम से लिख सकते हैं। लेकिन ये मेथड को इलस्ट्रेट करने के लिए मैंने ये सिंपल एग्जाम्पल लिया था कि ऐसा हम लोग कर सकते हैं। आप चाहें तो इस we not का मान रखें। लैपलेस इक्वेशन में जनरली ऐसे ही होता है कि हमारे पास कुछ सरफेसेस होते हैं और उन सरफेसेस से एक वॉल्यूम बाउंड होता है। ऐसा भी होता है और ऐसा भी होता है, ये भी वॉल्यूम है, ये भी बाउंड है इसी सरफेस से, और प्लस सरफेस एट इन्फिनिटी, इससे ये सरफेस, ये जो वॉल्यूम है ये उससे बाउंड है। इसी तरीके से हम ऐसे भी कर सकते हैं, एक सरफेस यहाँ है, एक सरफेस यहाँ है, और हम कहें कि इन दोनों को छोड़ करके ये जो रीजन है ये मेरा वॉल्यूम है, और एक सरफेस मेरा इन्फिनिटी पे है, एक सरफेस ये है, एक सरफेस ये है, उससे ये वॉल्यूम बाउंड हुआ है। तो ऐसे हम लोग वॉल्यूम्स बना सकते हैं, ऐसा भी वॉल्यूम बना सकते हैं, ऐसा भी वॉल्यूम बना सकते हैं, ऐसा भी वॉल्यूम बना सकते हैं। एक फाइनाइट के ऊपर एक वॉल्यूम ले सकते हैं और हम कह सकते हैं ये मेरा रीजन है, इसके अंदर हम लैपलेस इक्वेशन करेंगे और it is bounded by three surface, ये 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 इसका बाउंडिंग सरफेस है।
तो जो बाउंडिंग सरफेसेस हैं उनके ऊपर हमें पोटेंशियल्स मालूम होने चाहिए और उनके पोटेंशियल्स के एक्सप्रेशंस के आधार पे उस रीजन में पोटेंशियल लिखना, ये वस्तुतः लैपलास या पॉसा का उद्देश्य रहता है। तो उसी का हमने एग्जाम्पल दिया कि अगर हमने एक स्फेरिकल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन लिया और रो पता है, इसके अंदर का रो पता होना चाहिए अपने को, rho as a function of r पता होना चाहिए। तो ये यहाँ रो पता है और ये हमारा रीजन है, ये उसका बाउंडिंग सरफेस है और बाउंडिंग सरफेस पे पोटेंशियल इतना है, तो फिर बाकी के सारे पॉइंट्स के ऊपर कितना पोटेंशियल, ये हम लोग इससे निकालते हैं। तो ये मेथड है। अब हम ज़्यादा कंसंट्रेट लैपलास इक्वेशन पे करने वाले हैं आगे, और उसके बहुत सुंदर सुंदर बहुत रोचक रोचक प्रॉपर्टीज़ है लैपलास इक्वेशन के सॉल्यूशंस की, उस उनकी चर्चा हम आगे करेंगे।